सही नाप के साथ सही तरीका खीर बनाने का हो हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो सीमा स्मार्ट किचन आज हम बनाएंगे एक रिक्वेस्टेट रेसिपी चावल की खीर पर आज इसे मैं अपने मम्मी के तरीके से बनाऊंगी जो बहुत ही स्वादिस्ट बनती है और एकदम परफेक्ट मेजर्मेंट के साथ है चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं थ्री टेबल स्पून चावल ले लीजिए ये कच्चे चावल है आपके घर में जो भी चावल एवेलेबल हो वो ले सकते हैं नॉर्मल वाले निकाल के साइड में रख दीजे जब तक हम सबतयारी कर लेंगे काजू वादाम पिस्ता और चिरोंजी ली है इन्हें थोड़ा दरदरा कूट लेना है ड्राइफ रूट्स थोड़े से कम या ज़्यादा ले सकते हैं यह है खजूर सूखे खजूर के छोटे टुकड़े कर लेने हैं और ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेना है या तो फिर नाइफ की साहता से छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है इससे खीर का टेस्ट और बढ़ जाता है अब एक फैलते हुए पैन में वन टी स्पून घी डालिए घी गर्म हो जाने के बाद इसमें डाल दीजे बीगे हुए चावल चावल को हमें बहुत देर नहीं भीगाना है पांस से छे मिनट भीगाना है उससे जादा नहीं और अब इसे एक से टेड़ मिनट तक लो फ्लेम पे भून देना है उसके बाद डाल दीजे खजूर का पाउडर या फिर खजूर के टुकड़े जो भी आपने तैयार किये हैं एक से टेड़ मिनट और भून लीजे लो फ्लेम पे इसी समय इसमें टाल दीजे केसर के धागे थोड़ा सा चला लीजे और तुरंथ ही टाल दीजे दूद दूद मैं यहापे फुल फैट मिल्क यूज़ कर रही हूँ आप भी यही यूज़ करें इससे खीर बहुत मिक्स होने चाहिए अगर आप दूद को नहीं चलाएंगे तो चावल नीचे चिपक सकते हैं जब तक चावल थोड़े से कोक ना होने लगे तब तक चलाते रहना है और या तो फिर दूद में एक अच्छा उबाल आने लगे तब तक चलाते रहना है उसके बाद आप लोट हुई मलाई को निकालते रहना है लगभग 22-30% होने दीजिए इस तरह का दिखने लगेगा लो फ्लेम पे खीर को बनाते हुए 20 मिनट हो चुके हैं उसके बाद चेक करके देखिए चावल को अगर चावल अच्छे से कुक हो गए हैं तो ही चीनी डालना है अगर नहीं हुए ह चावल अच्छे से पक चुके हैं अब इसमें डाल देंगे चीनी चीनी भी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या जादा ले सकते हैं मैंने हाफ कप से थोड़ी सी कम ली है साथ ही इसमें डाल देना है तरदरे कुटे हुए ड्राइफ रूट चीनी डालने के बाद एक बा इसमें को बंद कर दीजिए लीजिए तैयार है गर्मा गरम खीर पर खीर ठंडे होने के बाद ज्यादा टेस्टी लगती है इसलिए इसे थोड़ा ठंडा होने दीजिए ठंडा होने के बाद यह अच्छी पॉफेक्ट गाड़ी हो जाएगी वाओ देखिए कितनी टेस्टी दिख रही है आप इसे जरूर बनाए यह रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी खजूर का जो मैंने दरदरा कुटा हुआ पाउडर डाला है उसकी वज़ा से खीर का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है आप इस रेसिपी को ट्राइ कीजिए कमेंट करके मुझे जरूर ब प्रेस कीजिए इससे आपको रेसिपी अपलोड का नोटिफिकेशन तुरंत आ जाएगा मिलते हैं एक नियो रेसिपी के साथ थैंक्स पर वाचिंग बाब बाई